हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इस अभी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। दोनों दिखाया जाता है जो मीटिंग में होता है वहाँ पर सभी लोग उससे पूछे होते हैं कि तुम्हारे होते हुए इतना बड़ा नुकसान हो गया पर तुमने इस बात के बारे में किसी को भी नहीं बताया, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। दोनों तो उनकी बात पर कुछ भी नहीं बोल रहा होता पर वो किसी के कॉल का वेट कर रहा होता है, बस अपने मोबाइल की तरफ ही देखी जा रहा होता है। वैन जो दोयन का साथ दे रही होती है और बताती है कि प्रोफेसर वैन मेरी डैड है, उन्होंने इनके साथ प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया, उनका प्रोजेक्ट बिल्कुल भी बुरा नहीं है बल्कि बहुत ही अच्छा, बहुत से लोगों को उनसे फायदा भी हुआ है। एक का अगर नुकसान भी हो गया तो ऐसा क्या हुआ है, देखना ये वाला ड्रग बहुत ही अच्छा जाएगा और मार्केट में भी आएगा। पर वो लोग इस बात को नहीं मारे होते, कहने लगते हैं कि हमने इस काम में बहुत ही ज्यादा इन्वेस्ट किया है, अगर हमें नुकसान होगा तो हम सारी भरपाई दोयन तुमसे लेंगे। दोयन कहता है कि आपको अपने नुकसान की है ना, तो वो भी मैं आपका नुकसान पूरा कर दूंगा, पर मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा इस ड्रग को लॉन्च किया जाए। तो वह कहते हैं कि चलो ठीक है, ये भी देख लेंगे कि हमें फायदा होता है या हमें नुकसान होता है, पर नुकसान तो हम अपने आप का होने नहीं देंगे। और उसके बाद दोनों अपने ऑफिस में दिखाया जाता है जहाँ पर उसके पास वैन भी होती है और कहने लगती है कि तुम परेशान नहीं हो। इतने वहाँ पर सोई आ जाती तो सोई को देखकर वह कहने लगती है कि तुम हमारी जान क्यों नहीं छोड़ती, और फिर वो वहाँ से चली जाती है कि ये दोनों से जरा बात कर ले। अब उसके जाने के बाद सोई से बताने लगती है कि मेरी आंट की जो भी कंडीशन है वो तुम्हारी मेडिसिन की वजह से हुई है, और जो भी मैं इस ड्रग के खिलाफ एक्शन ले रही हूँ वो मैं लोगों की जान बचाने के लिए कर रही हूँ कि किसी और की जान इस वजह से ना जाए और किसी और को डिफरेंट डिफरेंट डिजीज ना हो, बस इसी वजह से मैं सब कुछ कर रही हूँ, तुम्हें मुझसे नाराज होने की जरूरत नहीं है। तो वह कहता है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। फिर सोवे अपनी आंट की वीडियो की बात करने लगते हैं तो वह कहता है कि वीडियो कौन सी वीडियो, मुझे किसी वीडियो का नहीं पता। तो वो बताती है कि मेरी आंट की वीडियो बनाई गई थी। यह सुनकर वह जल्दी से अपने असिस्टेंट को कॉल करके पूछता है कि तुमने क्या वीडियो बनाई थी और क्या तुमने उसको पोस्ट किया। अब असिस्टेंट ऊपर आने के बाद बताता है कि हाँ मैंने वो वीडियो बनाई थी, पर मैंने आपसे बात नहीं की क्योंकि वहाँ पर इनकी आंट का फेस ब्लर कर दिया गया था। पर दोनों आगे से कहता है कि आइंदा कभी भी ऐसी हरकत नहीं होनी चाहिए। कहने के बाद उसे वहाँ से भेज देता है। तो सोवे भी कहती है कि जो हुआ सो हुआ, तुम्हें भी अपने आप पर इतना प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है इस प्रोजेक्ट की वजह से। अब सोवे के वहाँ से जाने के बाद दोहन के पास वैन आती उसे पूछी होती कि क्या हुआ, क्या वो हमारी जान नहीं छोड़ी। तो वो बताता है कि वो मेरे प्रोजेक्ट को अच्छे से उसका मुकाबला करना चाहती है। तो वैन कहती है कि वो मेरे डैड की मेहनत को वेस्ट करने वाली है, तो मैं ऐसा नहीं होने दूंगी और ना ही दोयन तुमने ऐसा होने देना है। तो दोयन भी उसकी हेल्प लेने के लिए तैयार हो जाता है कि मुझे तुम्हारी एक हेल्प चाहिए। तो वैसे ही वैन दिखाई जाती है जो अपने घर पर होती है और अपने रूम से बाहर आकर कहने लगते हैं कि डैड मेरे लैपटॉप पर जूस गिर गया है और मुझे आपके लैपटॉप की जरूरत है क्योंकि मुझे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट काम है। तो उसके डैड उसको अपना लैपटॉप दे देते हैं कि तुम मेरा वाला लैपटॉप यूज करो। वैन भी उनका लैपटॉप यूज तो करती है पर वो तो अपने मतलब के लिए यूज कर रही थी। असल में उसने अपने डैड की ईमेल का यूज करना था ताकि वो दोयन को ईमेल भेज पाए और ये शो करवाए कि डैड भी दोयन की हेल्प कर रहे हैं, वो भी उसका साथ दे रहे हैं। अब प्रोफेसर वैन दिखाए जाते हैं जो गोयन और सोवे को बुलाकर इनविटेशन कार्ड देते हैं, वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो कल होने वाली थी, और बताते हैं कि तुम लोगों ने कल आना है। अब यहाँ पर काम के बारे में बात स्टार्ट हो जाती है कि रिपोर्ट्स वगैरह आ गई हैं और पता लग गया है कि उसी ट्राई की वजह से लोगों में एन्यूरिज्म हो रहा है और हमें पता है कि आपके इस प्रोजेक्ट में बहुत ज्यादा मेहनत है, हम कभी भी आपकी मेहनत को बेकार नहीं करना चाहते थे, बस हम तो लोगों की जान बचाना चाहते हैं कि किसी और की जान इस वजह से ना जाए और कोई और इससे ज्यादा उम्मीद ना लगाए, क्योंकि मुझे पता है कि बहुत से लोग इस चीज से उम्मीदें लगा कर बैठे हुए थे और हम कभी भी उनकी उम्मीदों को तोड़ना नहीं चाहते थे। तो प्रोफेसर मैन कहते हैं कि हाँ हाँ मुझे पता है। और सोवे भी वीडियो वाली बात करती है कि जब मैंने वीडियो को प्रेस कॉन्फ्रेंस में चलते हुए देखा तो मुझे गुस्सा आया कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो मुझे पता लग गया कि वो बस एक गलती से वीडियो आई थी। तो वो बताते हैं कि मुझे दोयन ने भेजी थी, अगर मुझे पता होता कि वो आपकी आंट की वीडियो तो मैं कभी भी उस वीडियो को न चलाता। ये सुनकर सोवे हो जाती है कि दोयन ने तो मुझे बताया था कि उसके असिस्टेंट ने ये वीडियो बनाई है, पर ये तो नहीं बताया कि उसी ने ये वीडियो बनवाई थी। अब प्रोफेसर वैन दिखाया जाता है जो घर पर होते हैं तो अपने लैपटॉप का जब यूज करते हैं तब उन्हें पता लग जाता है कि मेरे लैपटॉप से दोयन को ईमेल भेजी गई है, इसीलिए वो जल्दी से आकर अपनी बेटी का पर्स चेक करते हैं। पर्स में से कार्ड भी निकल आता है। ये देखकर वो वैन को बुलाते हैं और कहने लगते हैं कि मैंने तुम्हें मना किया था ना कि तुम जाकर दोयन की कंपनी में जॉब नहीं करोगी। तो वो कहती है कि मैं कहाँ पर जॉब करूँ अगर मैं वहाँ पर जॉब नहीं करती हूँ, मुझे पहले भी हॉस्पिटल से निकाल दिया गया तो मेरे पास कोई और जगह नहीं है। तो उसके डैड कहते हैं कि पहले भी मैंने तुम्हें समझाया था कि वो लड़का तुम्हें अपनी बातों में ले आएगा और तुमसे अपने काम निकलवाएगा और तुम्हें भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। पर वैन कहते हैं कि जब सारी दुनिया ने मुझे छोड़ दिया तो उसी ने मुझे एक्सेप्ट किया था, तो मैं उसका साथ क्यों ना दूं, मुझे उसके लिए जो भी करना पड़ा मैं करूंगी। तो उसके डैड कहते हैं कि तुम्हारा तो वैसे ही उस लड़के ने ब्रेन वॉश कर दिया है, पर अब मैंने तुम्हारी बात से सोच लिया है कि मैं अपने इस प्रोजेक्ट को खत्म कर दूंगा, अब ये कहीं पर भी मार्केट में लॉन्च नहीं होगा और कॉन्फ्रेंस में मैं चलती करवाता हूँ। ये कहकर किसी का वॉइस नोट कर देता है कि कॉन्फ्रेंस टाइम से पहले होगी, वो भी कल। ये सुनने के बाद तो वह रोने लगते हैं, कहने लगते हैं कि डैड मैंने ये नहीं सोचा था कि आप सोवे जैसी लड़की से हार जाएंगे, मैं तो आपको अपना हीरो मानती थी। पर उसके डैड कहते हैं कि जब मैंने तुम्हें समझाया था क्या तुमने मेरी बात मानी, तो अब जो मेरे दिल में आएगा मैं वही करूंगा। ये कहकर उसके डैड तो वहाँ चले जाते हैं। अपने डैड के जाने के बाद ये दोयन को बता देते हैं कि बहुत बड़ा मसला हो गया है। अब कॉन्फ्रेंस का टाइम आता है तो वहाँ पर भागते हुए दोयन भी आ रहा होता है, पर आगे से दोयन का रास्ता आकर गोयन रोक लेता है और सोवे भी, क्योंकि वो लोग दोयन को वहाँ पर अंदर कॉन्फ्रेंस में नहीं जाने दे रहे होते, क्योंकि उन्हें पता था कि ये कॉन्फ्रेंस को रुकवा देगा या कुछ ऐसा करेगा जिसकी वजह से कॉन्फ्रेंस ना हो। सोवे से कहने लगते हैं कि तुमने बहुत सी फैमिली से साइन करवा ली जिन्हें पता भी नहीं है कि तुमने किस चीज पर साइन करवा ली है और तुमने मेरी मॉम को कैसे मना लिया आंट के साइन करने के लिए। तो वह कहता है कि मुझे जो भी करना होगा मैं करूंगा, क्योंकि मैंने इस प्रोजेक्ट को करने में बहुत ही ज्यादा टाइम वेस्ट किया और बहुत ही मुश्किलों से मैं ये प्रोजेक्ट कर रहा था, मुझ पर बहुत ही ज्यादा प्रेशर था। ये कहने के बाद वहाँ से जाने लगता है, पर गोयन उसे नहीं जाने दे रहा होता। कहने लगता है कि तुम कॉन्फ्रेंस में चले जाओगे पर मैं तुम्हारे पीछे से तुम्हारी सारी हकीकत को लोगों के सामने कर दूंगा कि तुमने लोगों के साथ क्या क्या किया है। ये सुनने के बाद वो गोयन को मारने के लिए आ जाता है और उसे कहने लगता है कि तुम पीछे क्यों पड़े हुए इस प्रोजेक्ट के, सोवे की बस यही एक होप है कि वो इससे बच सकते हैं, पर तुमने उसकी वो वाली होप को भी खत्म कर दिया। ये सुनकर तो सोवे बिल्कुल शॉक हो जाती है। उसे नहीं पता था कि दोयन को उसकी डिजीज के बारे में पता है जो जनरेशन टू जनरेशन आ रही है, और पूछने लगती कि तुम्हें इस बारे में कब पता चला। अब गोयन भी बिल्कुल शॉक था। दोयन कहता है कि मुझे बहुत पहले से पता लग गया था और इसी वजह से मैं इस ड्रग के ऊपर काम कर रहा था ताकि ये जल्दी से जल्दी ड्रग बन जाए और तुम्हारी जान बच पाए, पर तुम्हें क्या, तुम्हें अपनी जान से ज्यादा तो गोयन नजर आता है ना। तो सोवे कहती है कि मैं अपनी जान के लिए लोगों की जानों को खतरे में नहीं डाल सकती, मैं ऐसा कभी भी नहीं चाहूंगी, चाहे मेरी जान क्यों ना चली जाए। तो दोयन उसकी बातें सुनने के बाद कहने लगता है कि तुम्हें पता ही नहीं है कि मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या किया है, मैंने पता नहीं कितने पैसे इस चीज में लगा दिया, पर तुम्हें क्या, तुम्हारे दिल में तो हमेशा से गोयन है ना, उसके अलावा तो तुम्हें कुछ भी नहीं नजर आता, मैं तो तुम्हारे लिए बेकार हूँ और हमेशा बेकार ही रहूंगा चाहे कुछ भी कर लूँ। गोयन कहने लगता है कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, तो कहता है कि तुम लोगों ने मुझे पागल करके रखा हुआ है। और वैसे कॉन्फ्रेंस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर प्रोफेसर वैन सभी से सॉरी कर रहे होते और ये भी बता देते हैं कि मैं इस प्रोजेक्ट को खत्म करने वाला हूँ और अब ये मेडिसिन मार्केट में नहीं आएगी। अब इस बात के बाद सब कुछ खत्म हो गया था और वो भी सभी लोगों से सॉरी करने लगते हैं और फिर वहाँ से जब चले जाते हैं तो दोयन भी कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर आ रहा होता है। बाहर सभी मीडिया उनका वेट कर रही होती है और पूछने लगती है कि आपकी वजह से ये सब कुछ हुआ है ना। यहाँ पर दोयन कुछ भी नहीं कह पा रहा होता और फिर उसको एक ही याद आता है कि मुझे सोवे से बदला लेना चाहिए, इसीलिए सब मीडिया वालों को बता देता है कि ये सब सोवे की वजह से हुआ है। और इधर वैन दिखाई जाती है जो सोवे के सामने आ जाती है और सोवे को रोककर उससे बातें वगैरह करने लगते है और कहती है कि तुम तो खुश होगी ना, तुमने मेरे डैड के फाइनली प्रोजेक्ट को खत्म कर दिया, उनकी मेहनत को बेकार किया। तो सोवे कहती है कि तुमने जो समझना समझो, मैंने तो लोगों की जान बचाई है ना कि उनकी होप को लिया है। और आगे से वैन कहते हैं कि तुम्हारी भी तो यही एक उम्मीद थी ना, अब तुम्हारे पास भी कोई उम्मीद बाकी नहीं बची और तुम भी research टीम में आ चुकी हो अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाने के लिए, पर ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता क्योंकि तुम यही डिजर्व करते हो, तुमने मरना ही है। अब सोवे तो इस बात को सुनने के बाद वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद कोइन कहने लगता है कि तुम तो ये डिजर्व नहीं करती कि तुम प्रोफेसर वन की बेटी होती। ये कहकर कोइन भी वहाँ से चला जाता है। और इधर दोयन दिखाया जाता है जिसके डैड ने उसको बुलाया हुआ था और वहाँ पर बुलाने के बाद बहुत ही ज्यादा डांट रहे होते हैं उसके कामों की वजह से। यहाँ तक कि उसके ग्रैंडपा भी कह देते हैं कि अब तुम कभी भी इस होल्ड हाउस में ना आना, तुम्हारी यहाँ पर जरूरत नहीं है। तो दोयन कहता है कि इस बात का तो मुझे पहले से पता है क्योंकि कभी यहाँ पर मेरी जरूरत हुई नहीं, मैं जब भी यहाँ पर आया मुझे यहाँ पर आने के बाद प्यार नहीं मिला, बल्कि आपको तो हमेशा आपका गोयन ही नजर आता है, मेरा तो आपके लिए कुछ भी नहीं हूँ। तो उसके डैड कहने लगते हैं कि तुम अपने ग्रैंडपा से किस तरह बात कर रहे हो। तो वह कहता है कि मुझे इनसे इसी तरह बात करनी चाहिए जैसा ये हमेशा मेरे साथ करते आए हैं। और वहाँ उस हाउस से हमेशा के लिए बाय करके चला जाता है। अभी तो हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है जहाँ से सोवे और गोयन बाहर निकल रहे होते हैं तो उन बच्चों के माँ बाप उनका वेट कर रहे होते हैं जिनके बच्चे इस बीमारी से गुजर रहे थे और उन्हें इनकी उम्मीद थी कि हमारे बच्चे बच जाएंगे, पर ऐसा नहीं होता। इसी वजह से वो सोवे और गोयन पर चिल्ला रहे होता है, पर किसी तरह गोयन सोवे को बचा कर वहाँ से ले आता है। अब वापस घर पर आने के बाद सोवे कहने लगती है कि मैं कितनी अनलकी हूँ, मैंने उनकी वो वाली उम्मीद को भी ले लिया जिससे उनको लगता था कि उनके बच्चे मर जाएंगे। पर गोयन कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, तुम अनलकी होगे पर मेरे लिए तुम लकी हो, तुम मेरी लाइफ में आई, हम इस चीज का कोई ना कोई रास्ता मिलकर निकाल लेंगे, तुम इस बारे में ज्यादा नहीं सोचना चाहिए। ये बातें कहते हुए अपने साथ सोवे को हक करके सुला लेता है। और नेक्स्ट डे हॉस्पिटल में दिखाया जाता है कि ग्लोइमा प्रोजेक्ट की लिस्ट लगी होती है, वहाँ पर मिंग को अपना नेम तो नजर आ जाता है पर उसके बॉस गोयन का नेम नहीं होता। ये देखकर वो कहने लगता है कि ग्लोइमा तो उनका प्रोजेक्ट था ना जो वो research कर रहे थे, तो यहाँ पर मेरे बॉस का नेम कैसे नहीं हो सकता। तो दूसरा उसके साथ जो खड़ा डॉक्टर था वो बताने लगता है कि तुम्हारे बॉस ने अपना research चेंज कर लिया है, वो ग्लोइमा पर काम नहीं करेगा बल्कि हॉन्टिंगटन डिजीज पर काम करेंगे। ये सुनते साथ ही वो जल्दी से गोयन के पास आता है पर गोयन तो पहले से ही डायरेक्टर से बात कर रहा होता है और फिर अपना ड्रेस चेंज करने के लिए वहाँ से चला जाता है। अब गोयन बाहर अपने डायरेक्टर के साथ आया होता है, वो उसे समझा रहे होते हैं कि तुम्हें अपनी research को नहीं चेंज करना चाहिए, तुम्हें पता है ना इससे आगे तुम्हें कितना फायदा हो सकता है, पर जो तुम चीज कर रहे हो इससे तुम्हें क्या पता तुम्हें कोई भी फायदा ना हो, क्योंकि बहुत से लोगों ने इस पर research किया पर हर किसी ने अपना टाइम वेस्ट किया है, कोई भी अपने करियर में आगे नहीं बढ़ सका। पर वो कहता है कि मैं तो करूंगा, आपने एक दफा स्टोरी बताई थी ना कि किसी गरीबी की जान बचाने के लिए लोग क्या क्या कर देते हैं, तो मैं भी बस वही कर रहा हूँ, चाहे इसमें जो भी हो मैं अपनी गर्लफ्रेंड की जान बचाने के लिए ये काम करूंगा, मैं पता लगवा कर रहूंगा कि उसकी जान किस चीज से बच सकती है। और मेरा दूसरा प्रोजेक्ट वो दूसरे प्रोफेसर कर रहे हैं ना, वो बहुत अच्छा करेंगे मुझे पता है, और देखना उनको उसमें बहुत ही अच्छा करियर भी आगे मिलेगा। और मैं ये प्रोजेक्ट अपनी गर्लफ्रेंड के साथ साथ उन फैमिलीज के लिए भी कर रहा हूँ जिनकी फैमिली में ये डिजीज हो रही है कि उन्हें किस किस चीज का सामना करना पड़ेगा। सेम आपके बेटे की तरह आपके बेटे को भी ग्लोइमा डिजीज हुई थी, उसकी वजह से आपको क्या क्या बर्दाश्त करना पड़ा, तो मैं वो चीज उनकी फैमिलीज के साथ नहीं करना चाहता। तो वो उसकी बातें सुनने के बाद एग्री कर देते हैं कि चलो ठीक है, तुम अपना काम करो, research पर अच्छे से काम करना। गोयन के डैड दिखाया जाता है जो अपनी वाइफ के साथ तो बैठे होते हैं, पर उनसे उनके बेटे की कोई भी बात नहीं कर रहे होते, जबकि दोयन तो इतने टाइम से घर पर भी नहीं आया था, पर फिर भी वो दोयन के बारे में कोई भी बात नहीं सुनना चाहते। तो वो समझाने लगते हैं कि दोयन इतना बुरा नहीं जितना बुरा आप समझते हैं, वो बहुत ही अच्छा बच्चा है। पर वो कहता है कि मुझे उसके बारे में कोई भी बात नहीं करनी। जबकि हमें इधर गोयन दिखाया जाता है जिसके पास मिंग आता और आकर पूछने लगता है कि मैंने सुना है कि आपने research टीम चेंज कर ली है और किसी और चीज पर research करना तो क्यों ना मैं भी आपके साथ आपकी हेल्प करने के लिए आ जाऊँ, आपको टीम की जरूरत होगी ना। तो गोयन भी इस बात से एग्री कर जाता है कि मुझे टीम की जरूरत है क्योंकि मैं और सोवे ही हैं यहाँ पर बस, और उसे अपने साथ टीम में रख लेता है। इतने में उसके ग्रैंडपा का भी मैसेज आ जाता है जिससे गोयन कहने लगता है कि मुझे अब पता लगा कि मेरे ग्रैंडपा के स्पाई तुम हो। तो वो कहता है कि नहीं, मैंने तो आपके ग्रैंडपा को कोई भी बात नहीं बताई। ग्रैंडपा उनकी बातें सुन रहे होते हैं, कहने लगते हैं कि मिंग को ऐसा नहीं बोला, मिंग ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, ना ही उसने मुझे कुछ बताया, बल्कि ये सारी बातें तो मुझे वांग से पता लगी हैं। इतने में वहाँ पर गोयन के डैड आ जाते हैं, ये देखते साथ ही मिंग तो वहाँ से भाग जाता है। अब उसके डैड उसके सामने बैठकर पूछने लगते हैं कि तुमने अपना research का काम क्यों चेंज किया, आप किसी और चीज पर research क्यों कर रहे हो, इस तरह के लोग तो बहुत ही कम है। तो वो कहता है कि बहुत कम है तो उनकी जान भी तो इम्पोर्टेंट है ना, तो मुझे उनकी जान बचानी है। पर उसके डैड तो इस बात को समझ ही नहीं रहे होते। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।